कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं इसमें फंक्शन के। इसमें क्या है कि अब फंक्शन हमने ले लिया है, यहाँ पे फंक्शन जो कि तीन आर्ग्यूमेंट ले रहा है और आर्ग्यूमेंट हमारा किसी भी टाइप का हो सकता है, मतलब एनी वैलिड डेटा टाइप। यहाँ पे क्या है कि integer A, integer B, integer C, यहाँ पे स्टेटमेंट्स हो सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे फंक्शन, यहाँ पे ये क्या कर रहा है कि तीन वैल्यू एज ए आर्ग्यूमेंट, यहाँ पे ये क्या है कि फॉर्मल आर्ग्यूमेंट है और ये हमारा एक्चुअल आर्ग्यूमेंट है। तो अब ये फंक्शन हमने कॉल किया वन टू थ्री, तो ये वन इसमें कॉपी हो जाएगा, टू इसमें कॉपी हो जाएगा, थ्री इसमें कॉपी हो जाएगा, हमारा ऑपरेशन रन हो जाएगा, मतलब जो भी हम चाहते हैं। लेकिन अगर मैं बोलूँ कि अगर हम एक तीन से ज़्यादा अगर आर्ग्यूमेंट दे दें, तो अगर तीन से ज़्यादा आर्ग्यूमेंट देते हैं तो ये क्या होता है कि जो तीन है इसमें पास हो जाएगा और बाकी जो दो हैं ये डिस्कार्ड हो जाएगा, मतलब इनकी कोई सिग्निफिकेंस नहीं रह पाए, रह जाएगा। ओके, तो लेकिन यहाँ पे एरर मतलब नहीं देता है। अगर यहाँ पे क्या है कि फंक्शन अगर हम दो ही पास करें तो यहाँ पे वन इसमें कॉपी हो जाएगा, टू इसमें कॉपी हो जाएगा और जो थ्री, हाँ, और जो सी है इसमें कोई वैल्यू आ नहीं रहा है ना, तो इसमें कोई भी हमारा गार्बेज वैल्यू आ जाएगा, तो इसमें कोई भी गार्बेज वैल्यू आ जाएगा और ऑपरेशन हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा जो, तो इस बात का हमें ख्याल रखना चाहिए कि हम जो भी function call कर रहे हैं और जो भी हमारा कॉल्ड फंक्शन है, तो उन दोनों के जो आर्ग्यूमेंट हैं, एक्चुअल आर्ग्यूमेंट और फॉर्मल आर्ग्यूमेंट, वो दोनों सेम होने चाहिए, मतलब कोई भी हमें एरर मतलब ना आए इसके लिए। अब जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है हमारा main function. तो main function क्या होता है कि जब भी हमारा कोई भी प्रोग्राम होता है उसमें और कोई फंक्शन रहे या ना रहे, उसमें main function एकदम हमेशा मतलब ज़रूरी है कि वो रहेगा ही रहेगा। और जब भी कोई प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन होता है तो वो मेन से ही स्टार्ट होता है और मेन जो है फंक्शन अदर functions को कॉल करता है, और जब सारे function call हो गए, उनका काम ख़त्म हो गया, तो दोबारा से जो कंट्रोल है वो main function के पास आ जाता है। अब क्या होता है कि जब हमारा फंक्शन, यहाँ पे हमने मेन लिखा और इसके अंदर बहुत सारे फंक्शन हैं, तो जब ये हमारा फंक्शन पूरा जब कंप्लीट होगा तो ये जो होता है कंप्लीट होने के बाद अगर ये कंप्लीट हो गया तो ये एक वैल्यू रिटर्न करता है ज़ीरो, अगर ये सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया, और एनी नॉन ज़ीरो अगर ये अनसक्सेसफुली कंप्लीट हुआ है। और ये वैल्यू किसको रिटर्न जाती है? ऑपरेटिंग सिस्टम को।
हाँ तो ये कंप्लीट, हाँ तो ये क्या होगा कि कंप्लीट होने के बाद अगर सक्सेसफुली कंप्लीट है तो ज़ीरो जाएगी, और अगर कंप्लीट नहीं हुआ तो नॉन ज़ीरो वैल्यू कोई भी रिटर्न होता है। उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो main function का है कि जैसे अभी मैंने बताया कि ये भी एक फंक्शन ही है, लेकिन ये क्या है, पहले से डिफाइंड है। तो अगर इसका बोलें कि इसका आखिर डिक्लेरेशन है कहाँ, तो इसमें जैसे क्या-क्या हो सकते हैं, जैसे हम फंक्शन का देखा डिक्लेरेशन हो सकता है, डेफिनेशन हो सकता है, और इसके अलावा क्या हो सकता है, function call हो सकता है। यही तो तीन चीज़ें होती हैं हमें। तो अब अगर मैं बात करूँ कि डिक्लेरेशन, तो डिक्लेरेशन कौन करता है। बाकी हमने फंक्शन में तो यहाँ पे डिक्लेयर किया, क्योंकि अगर डिक्लेयर नहीं करेंगे तो हमें पता ही नहीं रहेगा कि आखिर क्या होगा। तो जो डिक्लेरेशन होता है ना, वो सी कंपाइलर करता है। मैं बात कर रहे हैं हम लोग main function की। उसके बाद डेफिनेशन, डेफिनेशन ये कौन लिखता है, आप लिखते हो एज अ प्रोग्रामर, क्योंकि हमें, हमने क्या है इसका डेफिनेशन ही तो लिखते हैं। और इसके बाद इसका जो function call है, इस फंक्शन को कॉल कौन करता है, तो वो कॉल करता है हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये तीन चीज़ें हैं जो कि main function पे अप्लाई होती हैं। तो और ये भी जानना है कि जो main function है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, अगर किसी भी प्रोग्राम में हमारा कोई और फंक्शन रहे या ना रहे तो मेन एकदम एटलीस्ट एक फंक्शन रहेगा ही रहेगा, और वो जो है एक रहेगा ही रहेगा, और वो फंक्शन मेन होगा। अब आपका क्वेश्चन ये भी हो सकता है तो क्या मेन को भी हम आर्ग्यूमेंट दे सकते हैं? हाँ दे सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा एडवांस वाला पार्ट हो जाएगा, तो उसको हम बाद में देखेंगे, क्योंकि अभी उसके पहले हमें बहुत सारी चीज़ें सीखनी है कि वो सब जब क्लियर हो जाए तभी वो समझ में आएगा। तो मेरे ख्याल से ये फंक्शन वाला पार्ट कंप्लीट हो गया।